मांसकार दोस्तों, दोस्तों एक विवर ने अपने घर का प्लान दे जाए, लिखते हैं सर में सतना से है ये, उर्जी प्रणाम ग्रुजी ये मेरे घर का नक्षा है, मेरा मकान वेस्ट फेसिंग है, मकान के शट ढल चुकी है, करपा करके मुझे सुजाओ दे कि अंडर्गाउ इस्ट वेस्ट नार्थ इस्ट साउथ दरवाज़ा प्लिकों से जगा प्रश्रिम वाइवे में रखा है, तो यहीं होना चीमत में इंट्री कार पार्किंग रखी है, पर एक बात ध्यान रखी है, कि यदि कवर कार पार्किंग और घर पूरा इने की एक दो स्टेप उशा बना है, तो यह नीचे नहीं रह सकता, यह नीचे रहा तो दिक्कत आ जाएगी, क्योंकि यह नीचे रहा तो यह वाइवे कौन का जो है, अब निचाई आ जाएगी और वाइवे कौन में निचाई होना अच्छा नहीं है, क्योंकि इस से पर जो आर्टी कर्ष्ट भी आते ह बेर की मेला हैं अशान्त किती हैं उनका मन नहीं लगता घर में विवाद होते हैं शतुता बरती हैं तो होता क्या है कि आपको जो इस्टेप देनी एक दो घर में उचाई यह निए आप पश्चिमु की घर को कभी ज्यादा उचा बनाना है नहीं चाहिए क्यों कि आप बड़ा रैंप देनी सकते हैं तो इसको फुरी उचाई दे कि बरसात का पानी अंदर ना है वो ध्यान रखते हो यहां से स्टार्ट करें पूरा फ्लो लेवर इसका बराबर रखें और बराबर रखते हो इसका और भार रैंप इसके भार बनाए यह तरीका करना चाहिए, यहां से इंट्री दी, इंट्री गलत उत्तर वाइब एक इंट्री हाल में जाने के लिए गलत है, यहां आना चाहिए, यह इंट्री सही है, डाइंग रूंग की, उपर जाने का दिया है, जिन दे सकते हैं, वो दिकत नहीं सही है, यह जो है, इन्होंने दिया है, बे करके मुख्या की तरक्की में बादा आएं तो समस्या आएंगी स्मूथ में सीरेगी तो यह गलत है नार्सिस का कटना गलत की फिर से इनको प्लानिंग करना चाहिए यह बहुत मैतनूल वास्टमोश है यह यहां से नीचे हो से इदर आने का कुछ चलेगा यह दर्वाजा गलत है यह दर्वाजा गलत है यह नर्व। वो गया रहा है यह साफ्ट दी और यह पे पर बनाया और यह नोंने किचन रखा किचन काफी बड़ा इधर वाश है तिसली किचन इस तक आ गया क्योंकि वाश इधर दिया किचन इस्टोर अब इसमें काफी दोश है किचन में एक तो इस तक किचन आ गया उसका प्रभाव यह रहेगा कि घर की मालकीन के पास सब कुछ होते है उसे लूतर्स दिस्राडर की प्राब्लम होगी पित की शिकायत रहेगी एसीडियूटीट ऑगे और साथमेर नसों बलड सर्कुलेशन की प्राब्लम होगी दूसरा किचन आ गया आपका में स्टोरेज किचन के अंतर ज्यादा खाने का सामान रखें यहार स्टोर किचन के अंदर होई कोई इसके अंदर से होके सुल जाना है इसी का पार्ट हो गया वैसा जब किचन होता है तो घर के लोगों कमाने के लिए बहुत मेहनत करना पड़ती है और हला जिन्दगी में ऐसे बनते रहते हैं कि पैसा बस हाथ से फिसलता जाता है खर्ट चुयाता है लिए सा होता है कि लोग वाशेरिया नीचे रख देते हैं अब ऐसा वाशेरिया नीचे रखेंगे तो यह होगे अगने कौन नीचा अगने कौन नीचा रहेगा तो घर में विवाद और कला रहेंगे ये भी गलत है वाशेरिया चाहिए जिस तर ने किचन बनाया ने स्टोर तो इनको इसको इधर करना चाहिए कि चंता की अगने कुन तक रहे वाश रहे है यहां करके और भार इसको यह क trait लेना चाहिए इस तो और उसको रास्तायां से ज़एना चाहिए तो वाश रहे इसको ताटेज हो सकता है और पूर मुखी मकान में वच्छी मुखी मकामें सबकों मैं सला दूना कि पीछे कम से कम आप साथ फिट लंबा है, छे फिट आट फिट की जगाए छोड़ दीजिए उपर चार फिट की बालकानी बना दीजिएगा, अब आपके आट फिट नीचे खाली जगाए उसको चेज नीचा रख दीजिएगा, एक स्टोरेज का पुछा, उसके अंडरगाव वाटर टेंग यहां बना दीजिए शान खुलने, खुला एरिया जो है नीचे, उसमें वाश एरिया उसमें बना लीजिएगा, और आपके खूब रोशन रहेगी, इस से को रोशन जादा नहीं आती है, इस से जादा रोशन नीचे नहीं आती है, अंधेरे अंधेरे रहेगा, इनको बहुत लाइटे जलाना पढ़ाएगा, ठीक है ना, यह दर्वाज़ा फिर इनका यह होगया, उत्तरवाई पर यह गलत है, इसमें यह इसके साथ यह अटेज हो सक जीवन में सरन्ता नहीं देगी जो चाहिए, मुझे उम्मीद है कि यह वीडियो आपको पसंद आई होगी, नमस्कार